जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार Aditya ranjan sir concepts में। मेरे भाई आप लोगों ने तो धमाल ही मचा दिया। मतलब हमने कहे थे कि दस हज़ार सब्सक्राइबर आप लोग जो है कर दीजिए, बढ़ा दीजिए, और आपने यहाँ पर चौदह हज़ार सब्सक्राइबर एक दिन के अंदर में बढ़ाए हैं। इसके लिए तो भाई सभी को सैल्यूट है और सभी को नमन है, सभी को धन्यवाद है। बहुत प्यारा आपका और मेरा ये संबंध रह रहा है, बहुत अच्छा आप लोग सपोर्ट दिखा रहे हैं और उतनी ही मेरी ऊर्जा आए दिन जो है वो बढ़ती चली जा रही है। दिल से दुआ है कि भगवान आप सभी का सिलेक्शन कराएँ और आप लोगों को बहुत कामयाब बनाएँ। जिस तरीके से हम लोगों ने चार प्रैक्टिस सेट किए हैं मेरे भाई मजा आ रहा है। और आज इसी के साथ में आज हमारा पांचवा प्रैक्टिस सेट है और इसके अंदर में हमने काफ़ी अच्छे अच्छे सवाल रखे हैं। थोड़ा सा बाकी दिनों की तुलना में हमने लेवल को बढ़ाया है क्योंकि जैसे जैसे परीक्षा नज़दीक आ रही है मेरे मन में भी काफ़ी सारी अटकलें आ रही हैं, यार पता नहीं पेपर कैसा पूछ दे, कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ पर बच्चों का नुकसान हो जाए। इसलिए आज के प्रैक्टिस सेट का थोड़ा सा लेवल हमने जो है ऊपर रखा हुआ है। तो बढ़िया तरीके से वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आइए चलिए सबसे पहले सवाल पर चलते हैं और परसेंटेज का ये सवाल है। बोला गया है कि 600 छात्रों की एक कक्षा में पचपन परसेंट छात्र भूगोल में उत्तीर्ण होते हैं, पैंसठ परसेंट छात्र अर्थशास्त्र में उत्तीर्ण होते हैं और तीस परसेंट दोनों विषय में उत्तीर्ण हो जाते हैं। कितने छात्र दोनों विषय में अनुत्तीर्ण होंगे? जब भी ऐसा सवाल आए तो याद रखिएगा ये परसेंटेज का सवाल होता है जो वेन डायग्राम का क्वेश्चन होता है और इसमें से वेन डायग्राम के ही कंसेप्ट पर बनाएंगे। ठीक है, आप यहाँ पर देखो तो बोथ का डेटा जो दिया गया है वो क्या दिया गया है, तो बोथ का डेटा पास का है। इसका मतलब पहले हम टोटल पास लोगों की डेटा को निकालेंगे और तब उसके बाद में फेल पर पहुंचेंगे। तो टोटल पास हम कैसे निकालेंगे, तो हम बोलेंगे सर देखिए पास करने वाले बच्चों की संख्या कितनी है, तो पास करने वाले बच्चों की संख्या जितने भूगोल में पास हुए वो पूरा का पूरा लिखो आप यहाँ पर, जितने अर्थशास्त्र में पास हुए वो पूरा का पूरा लिखो, जो दोनों में मेरे भाई पास हुए उनको यहाँ पर घटा दो। तो इस हिसाब से कितने बच्चे पास हुए हैं, तो बोलोगे सर नब्बे परसेंट बच्चे पास हो गए। अगर भाई नब्बे परसेंट पास हो गए तो फेल हमारे कितने हो गए, तो बोलोगे सौ में से नब्बे घटा दीजिए तो दस परसेंट बच्चा फेल हो गया। बट हमें तो उनकी संख्या बतानी है, तो संख्या बतानी है तो हम क्या करेंगे, छह सौ का दस परसेंट बता देंगे और छह सौ का दस परसेंट मेरे भाई कितना होता है, तो बोलोगे गुरुजी साठ होता है। ऑप्शन नंबर जो बी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आइए क्वेश्चन नंबर टू पर चलते हैं और क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं, लाभ और हानि का आर्टिकल के ऊपर में आधारित सवाल। इस क्वेश्चन में क्या बोला है, कहा गया है यदि कोई व्यक्ति बारह रुपए में पंद्रह पेंसिल खरीदता है और पंद्रह रुपए में बारह पेंसिल बेचता है तो लाभ या हानि जो भी है वो कितना परसेंट है। आपको पता है कि आर्टिकल वाले सवालों को हम आसान भाषा में कैसे हल कर सकते हैं। उनके लिए मुझे आर्टिकल को बराबर करने की आवश्यकता है, उनके लिए मुझे आर्टिकल को बराबर करने की यहाँ पर आवश्यकता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एक तरफ हम प्राइस रखेंगे, दूसरी तरफ हम आर्टिकल रखेंगे। अगर हम यहाँ बात करते हैं तो मेरे भाई पैसा मेरे पास में बारह है और आर्टिकल हमने खरीदा पंद्रह है, ये हमारा क्या होगा तो सीपी। दूसरे जगह पर मेरे भाई हमने क्या किया है, पंद्रह रुपए में बारह पेंसिलें जो है वो बेची हैं, ये हमारा है एसपी।
अगर आप यहाँ देखोगे तो सबसे बढ़िया, कभी भी लाभ और हानि पता करना हो तो यहाँ पर वस्तुओं की संख्या को बराबर करिए। क्या ये वस्तुओं की संख्या बराबर है? तो बोलेंगे नहीं, यानी इसको चार से गुना करिए और इसको पाँच से गुना करिए ताकि ये साठ और साठ बन जाए, तो ये भी चार से गुना होगा और ये भी पाँच से गुना होगा। अब किसी वस्तु को आपने अड़तालीस में खरीदा और बेचा आपने पचहत्तर में है, तो फायदा है कि नुकसान है? तो बोलेंगे सर फायदा है। कितने का फायदा है? तो आप बोलेंगे सर अड़तालीस से खरीद के पचहत्तर में बेचना मतलब फायदा कितने का हो गया? तो सत्ताईस का हो गया। ठीक है, फायदा कितने का हो गया? तो सत्ताईस का हो गया। कितने के ऊपर में हो गया? तो बोलेंगे सर अड़तालीस के ऊपर में, और इंटू कितना करेंगे तो मेरे भाई सौ परसेंट। आप यहाँ चार से काटोगे तो बारह बार में कटेगा, चार से काटोगे तो पच्चीस बार में कटेगा, तीन से काटोगे चार बार में, तीन से काटोगे नौ बार में, कुल मिलाकर मेरे भाई दो सौ पच्चीस बटे चार। और दो सौ पच्चीस बटे चार को हम क्या लिख सकते हैं? चार पचे बीस, चार छः चौबीस, फिफ्टी सिक्स से कुछ यहाँ पर संबंध बन रहा है, फिफ्टी सिक्स पॉइंट टू फाइव बन रहा है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। और फायदा होगा कि नुकसान? बिल्कुल फायदा होगा, क्योंकि हमने खरीदा कम में है और बेचा ज्यादा में है। ठीक है, आइए चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। और अगला सवाल बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इसको थोड़ा ध्यान से आप लोगों को देखना है, ठीक है, और बढ़िया तरीके से मेरे भाई आपको सीखना है। ठीक है, आइए सवाल देखिए क्या बोला गया है। राम के पास में श्याम से इकतालीस बटे चार सौ गुना अधिक राशि है और यदि श्याम प्रतिवर्ष नौ परसेंट की दर से खर्च कर रहा है तो राम को किस दर से खर्च करना चाहिए कि दो साल के बाद दोनों के बीच में समान राशि हो। तो सबसे पहली बात यहाँ पर देखो, ये कहीं ना कहीं सक्सेसिव डिक्रीज का सवाल है और बड़े आसान तरीके से हम इसे बना सकते हैं। आप यहाँ देखिए, दो लोग हैं, एक हमारा राम है और दूसरा हमारा श्याम है। अगर हम बात करेंगे तो श्याम के पास में चार सौ रुपये हैं, ठीक है। देखो यहाँ पर क्या बोला गया, राम के पास में ज़्यादा है और कितना, इकतालीस बटे चार सौ। तो एक काम करते हैं, ये पैसा हम श्याम का मान लेते हैं, तो इसमें इकतालीस ज़्यादा किसके पास में होगा, तो राम के पास में होगा, जो कि हमने यहाँ पर लिख दिया है। ठीक है, श्याम यहाँ पर हर दिन जो है वो खर्च कर रहा है कितना, नौ परसेंट पर एनम। कितना खर्च कर रहा है, तो नौ परसेंट पर एनम। और यहाँ पर राम का पैसा बढ़ रहा है, तो राम का पैसा देखो यहाँ पर खर्च करने के बाद कीमत क्या होती है, कमी हो जाती है। तो बोला गया सर देखिए, श्याम हर साल नौ परसेंट पर एनम से खर्च कर रहा है, तो आज उसके पास चार सौ है, जो कि अपने आप में सौ का मान है। ठीक है, नौ खर्च करने के बाद में कितना हो जाएगा, तो नाइन्टी वन, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो बार है तो इसका होल स्क्वायर। अगर वैल्यू बढ़ती है तो हम यहाँ पर जोड़ते हैं, वैल्यू कम होती है तो हम यहाँ पर घटाते हैं। तो सौ में से नौ घटाने पे नाइन्टी वन आएगा, यानी इसका होल स्क्वायर। उसी तरीके से मेरे भाई इसका भी अपना कोई ना कोई मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा। ठीक है, जैसे अगर आप यहाँ पर बोलोगे तो बोलोगे सर यहाँ पर कुछ ये ऐसे होगा, चार सौ इकतालीस इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा हंड्रेड, और ऊपर में क्या हो जाएगा तो हंड्रेड माइनस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है, जैसे मानो हंड्रेड माइनस एक्स मैंने क्यों लिखा है, तो हंड्रेड माइनस एक्स इसीलिए लिखा है, कोई भी फ्रैक्शन होगा जैसे मानो वो एक्स परसेंट बता देगा कि वो परसेंट की वैल्यू कितनी है। जैसे दस होगा तो हंड्रेड माइनस दस यानी नब्बे, बीस होगा तो हंड्रेड माइनस बीस यानी अस्सी, तीस होगा तो हंड्रेड माइनस तीस यानी सत्तर। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर ये वाला फॉर्मूला लिखा है।
ठीक है, ताकि इससे क्या रहे तो कोई भी कंफ्यूजन आपके मन में ना रहे। अब अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पर बोलोगे सर ये तो बहुत आसान सवाल हो गया। कैसे? आप यहाँ देखो हंड्रेड का स्क्वायर है और हंड्रेड का स्क्वायर है, ये दोनों तो मेरे भाई मुफ्त में काट देंगे, स्क्वायर स्क्वायर। यहाँ पर कितना हो जाएगा तो चार सौ इकतालीस इंटू हमारा कितना हो जाएगा मेरे भाई, तो बोलोगे सर हंड्रेड। देखो यहाँ पे आप इसको स्क्वायर को एक साथ में रख लो तो यहाँ पर जो है रखोगे तो बोलोगे सर हंड्रेड माइनस एक्स का होल स्क्वायर बराबर होगा हमारे किसके, तो बराबर होगा यहाँ पर हमारे चार सौ। उसके बाद में यहाँ पर क्या हो जाएगा, वो चार सौ इकतालीस यहाँ नीचे चला आएगा और यहाँ पर इंटू हमारा हो जाएगा अभी नाइन्टी वन का होल स्क्वायर। अब अगर आप थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे जनाब तो कुछ नहीं करना है, दोनों साइड रूट करिए। दोनों साइड रूट करेंगे तो यहाँ रूट करने पर कितना आएगा, हंड्रेड माइनस एक्स आएगा, यहाँ करने पर कितना आएगा, बीस आएगा, यहाँ करने पर कितना आएगा, इक्कीस आएगा, नाइन्टी वन का रूट करने पर ये नाइन्टी वन आ जाएगा। अगर आप थोड़ा और वैल्यू को हल करोगे तो आप x को उधर ले जाओ, बाकी सारे वैल्यू को यहाँ लेकर आओ, तो यहाँ पर बोलोगे सर ये दो है और ये हमारा नौ दूनी अट्ठारह हो गया, इतना बटे इक्कीस है हमारा। क्या इसमें से कोई भी डेटा तीन से कट रहा है? बोलोगे नहीं सर। और ये बराबर होगा हमारे किसके, तो x के यहाँ पे। समझ रहे हैं बात को लेकर, देखिए हमने गुना कर दिया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब अगर आप देखोगे तो देखो इक्कीस सौ में से अठारह सौ बीस को घटाना है, तो इक्कीस सौ में से अठारह सौ बीस को घटाना है तो मेरे भाई कितना हो जाएगा, दो सौ अस्सी, और बट्टे में हमारा कितना हो जाएगा इक्कीस, और ये बराबर होगा किसके, एक्स के, क्योंकि इक्कीस सौ में से इसको घटाओगे इतना ही आएगा। सात से मेरे भाई काटोगे तो चालीस बार में, और सात से काटोगे तीन बार में, चालीस बटे तीन, और चालीस बटे तीन का मतलब हो जाएगा हमारा तेरह सही एक बटे तीन। ये हमारा किसका मान होगा, तो एक्स का, ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट आंसर होगा। तो ये थोड़ा एक बढ़िया सवाल है जिसको हम लोग कर सकते थे। एक संख्या का मान लगातार तरीके से जो है वो कम हो रहा है और दूसरी का भी मान कम हो रहा है, बस एक की वैल्यू दी है और दूसरे का मान दूर दूर तक कोई भी जिक्र नहीं है। ठीक है, वेरी गुड क्वेश्चन। और आज हम लोग इस क्वेश्चन की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं रात में एक बज के दस मिनट। ठीक है, हमारे घड़ी में भी हो रहा है, रात के एक बज के दस मिनट हो रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं मोबाइल में भी, शनिवार दस फरवरी रात बज के एक बज के दस मिनट मेरे भाई। तो यही मज़ा आता है, जुनून आता है रात रात के एक एक बजे, दो दो बजे, तीन तीन बजे तक रिकॉर्डिंग करना, बढ़िया सवाल आप लोगों को प्रोवाइड करवाना, और मन में हमेशा एक बात सोचना कि आप लोगों का सिलेक्शन हो और वो भौकाल हो। बढ़िया से पढ़ाई करते रहो यार। हमारे ही रात के एक नहीं बज रहे होंगे, मुझे पता है आप लोगों के भी रात के एक बज रहे होंगे, दो बज रहे होंगे, कोई तो रात के तीन तीन चार चार बजे तक पढ़ रहा होगा। तो वो ऊर्जा जो आती है ना आप लोगों से, देख के दिल खुश हो जाता है। हमने भी तैयारी की यार, बहुत रात पढ़ाई किया हमने, ठीक है। तो वो समझते हैं स्टूडेंट लाइफ का मतलब ही होता है रात वाली लाइफ अपनी है, ठीक है। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं क्या कहा गया है। एक ऋण प्रत्येक सत्रह सौ पचास रुपए की दो समान वार्षिक किश्तों में चुकाया जाता है। यदि ब्याज का दर पच्चीस परसेंट प्रति वर्ष वार्षिक रूप से संयोजित है तो वो ऋण क्या होगा। मतलब ये कंपाउंड इंटरेस्ट का इंस्टॉलमेंट का सवाल है। तो कंपाउंड इंटरेस्ट का इंस्टॉलमेंट का सवाल है दोस्तों, कैसे करोगे? यानी कोई पैसा तुम उधार ले रहे हो और उसको दो किश्तों में चुका रहे हो तो कैसे होगा? तो कुछ नहीं करना है, पच्चीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होगा, एक बटे चार।
सीआई का इंस्टॉलमेंट कैसे बनता है? चार रुपया लिए तो पाँच दोगे, चार का स्क्वायर सोलह, पाँच का स्क्वायर मेरे भाई पच्चीस, यही इंस्टॉलमेंट होता है। इसे यहाँ पर बराबर करो, कुल मिलाकर यहाँ बीस और यहाँ सोलह यानी छत्तीस रुपये और यहाँ पच्चीस पच्चीस यानी पचास रुपये। ब्याज के फॉर्म में कितना बना? चौदह रुपये। क्वेश्चन में दिया क्या है, पूछा क्या है, जरा ये देखो। तो बोला गया एक ऋण प्रत्येक इतने रुपए की समान राशि पर चुकाया जाता है, ब्याज की दर इतना है, तो मूल ऋण क्या होगा? A loan in repaid is to, देखो इंस्टॉलमेंट का मान दिया गया है, यानी अगर हम बात करें तो ये जो सत्रह सौ पचास है ये इंस्टॉलमेंट का मान है, यानी कितने का मान है तो पच्चीस का। और पूछा गया है लोन अमाउंट कितना था, यानी मेरे भाई छत्तीस का मान हमसे पूछा गया है। पच्चीस से काटोगे तो सात बार में, और मल्टीप्लाई करोगे सात छक बयालीस और इक्कीस और चार मेरे भाई पच्चीस, पच्चीस सौ बीस हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा ऑप्शन है? Option number B for Baahubali बिल्कुल हमारा सही उत्तर है। ठीक है, सीआई इंस्टॉलमेंट का ये छोटू मोटू सवाल। आइए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए क्या बोला गया। कहा गया है कि दो सौ चौंसठ को इकतीस और तेरह के अनुपात में विभाजित किया जाता है तो छोटे वाले भाग का मान कितना होगा। ये सवाल आसान है और ये आप लोग बना सकते हैं। तो बना सकते हैं तो पूरे भारत में हर बच्चे से मेरा एक ही आह्वान है, इस सवाल का उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना। ठीक है, आप लोगों से मैं पता है यहाँ पर क्यों कहता हूँ कमेंट बॉक्स में उत्तर दो, मैं बताता हूँ। अभी एक सीजल में एक बच्चा सेलेक्ट हुआ था और उसने मुझे एक बहुत पहले की वीडियो दिखाई थी और उसने कहा था कि देखो सर, जब आप यूट्यूब पर करवाते थे ना तब मैं ये क्वेश्चन का आंसर देता था और तब मैंने कहा भी था सर सिलेक्शन की मिठाई लेके आपके पास में आऊँगा, और वो देखकर इतना मन खुश हुआ कि पूछो मत। तो आप लोगों की हम हाजिरी लगवाते हैं यहाँ पे कि बस भैया आप लोग भी क्वेश्चन का आंसर दीजिए, आप भी आइए सेलेक्ट होके और वो स्क्रीनशॉट दिखाइएगा, सर ये मेरी आईडी है और मैं ही कमेंट करता था आपकी क्लास में। जो मेरे भाई खुशी मिलेगी ना वो अलग ही लेवल की हैप्पीनेस होगी, आपके मन में भी हमारे मन में भी। आइए चलिए छह नंबर सवाल देखते हैं क्या बोला गया है। ए बी सी ने क्रमशः दस हजार रुपये, पंद्रह हजार रुपये और बीस हजार रुपये का निवेश किया हुआ है और एक वर्ष के बाद में ए और बी ने प्रत्येक ने पाँच पाँच हजार रुपये अधिक निवेश किए हैं और सी ने दस हजार रुपये निकाल लिए हैं। प्रारंभ से तीन वर्ष के बाद इनके लाभ का जो अनुपात है वो क्या होगा। हम लोग यहाँ पर सभी बातों को एक ही साथ लिखेंगे। हम यहाँ पर ए हो गया, बी हो गया और सी हो गया, इनका सीधा सीधा डायरेक्ट हम प्रॉफिट लिखेंगे और वो भी हम एक साथ लिखेंगे। पहली बात यहाँ पर दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार इन लोगों ने निवेश किया, तो यहाँ पर लिखो इसका दस हज़ार लिखो, यहाँ पर इसका पंद्रह हज़ार लिखो और यहाँ पर इसका बीस हज़ार लिखो। और ऐसा ये कितने सालों तक हुआ, तो एक साल तक, फिर उसके बाद एक साल तक और फिर उसके बाद एक साल तक। उसके बाद में कहानी क्या हुई, उसके बाद में कहानी यहाँ पर ये हुई कि एक वर्ष के बाद में ए और बी ने पाँच हज़ार अधिक निवेश कर लिया और सी ने दस हज़ार निकाल लिया।
तो यदि ए अपने में पाँच हज़ार बढ़ाएगा तो ये हो जाएगा मेरे भाई पंद्रह हज़ार। बी अपने में पाँच हज़ार बढ़ाएगा तो ये हो जाएगा हमारा बीस हज़ार मेरे भाई, और सी अपने में से दस हज़ार निकालेगा तो ये हमारा हो जाएगा दस हज़ार। ठीक है, क्वेश्चन में बोला गया यहाँ पर कि प्रारंभ से तीन साल के बाद में उनका अनुपात कितना होगा, यानी शुरू से तीन साल बाद की कहानी बोली गई है। तो ये हमारा एक साल है तो ये हमारा कितना होगा, तो बोलोगे सर ये दो साल, ये कितना होगा दो साल, ये कितना होगा दो साल यहाँ पे। अब आप इनका रेशियो ले लो मेरे भाई, रेशियो लोगे तो ऐसा डेटा जो हर जगह कट जाए, तो आप यहाँ बोलोगे तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो तीन जीरो, और यहाँ पर क्या हो जाएगा दस और प्लस तीस, दस प्लस तीस कितना हो जाएगा भाई चालीस, ये हो जाएगा पंद्रह और मेरे भाई चालीस, पंद्रह चालीस कितना हो जाएगा पचपन, <coughs> और ये हो जाएगा बीस और मेरे भाई बीस कितना हो जाएगा चालीस। ठीक है, यहाँ पर ज़रा काटिए तो पाँच से आठ बार में, पाँच से ग्यारह बार में और पाँच से आठ बार में, आठ ग्यारह आठ, ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल हमारा सही उत्तर है। पसंद आ रहा है तो भाई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना, ये आपका सब्सक्राइब मेरे लिए सबसे बड़ा सपोर्ट है जो मेरी हिम्मत बन रहा है डे के डे दिन। ठीक है, तो सब्सक्राइब करते रहना है तभी और प्यारे प्यारे बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन जो है हम लोग और सेट कर पाएंगे और आपके लिए और बेहतर कर पाएंगे। आइए चलिए यहाँ पर सात नंबर सवाल देखिए क्या बोला गया है। पांच संख्याओं को औसत को एक्स जो है पांच संख्याओं के औसत को निरूपित करता है, यदि प्रत्येक संख्या को पांच से गुना किया जाए तो नया औसत क्या होगा। मैं आपको हमेशा एक बात बताता हूँ, औसत क्या है, यदि आप हर एक संख्या में दो दो बढ़ाओगे औसत दो से बढ़ जाएगा, यदि हर एक संख्या में तीन तीन बढ़ाओगे औसत तीन से बढ़ जाएगा, यदि हर एक संख्या को पाँच से गुना करोगे औसत भी पाँच से हो जाएगा। तो यानी आपका पहले पुराना औसत कितना था एक्स, अब हर संख्या को पाँच से गुना किया तो औसत भी कितने से होगा गुना पाँच से, यानी सही उत्तर क्या होगा option number D for Devsena. ठीक है भाई, चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला सवाल यहाँ देखते हैं। अगला सवाल मेरे भाई क्या बोला गया है पढ़ो जरा। क्वेश्चन में कहा गया है आठ आदमी किसी काम को दस दिनों में कर सकते हैं, काम शुरू होने के तीन दिन बाद चार आदमी काम को छोड़कर चले जाते हैं, तो शेष काम बचे हुए आदमी कितने दिनों में कर देंगे। तो यहाँ पर बोलोगे सर देखो आठ आदमी किसी काम को दस दिनों में कर सकते हैं तो ये हो जाएगा आठ इंटू दस। फिर बोला गया यहाँ पर काम के शुरू होने के तीन दिन बाद, यानी इन लोगों ने कितने दिन काम किया, तीन दिन किया, और उसके में से क्या हो गया चार आदमी छोड़कर चले गए, तो यानी इसमें से चार छोड़कर चले गए तो चार लोगों ने और बचे हुए काम को कितने दिनों में पूरा किया, तो एक्स दिनों में पूरा किया। सिंपल सी बात है, आठ आदमी को बुलाओ दस दिन काम करवाओ, नहीं तो आठ आदमी से तीन दिन काम कराओ और बाकी चार लोगों से एक दिन काम कराओ। जो यहाँ पर कटे उसे काट दो, चार से एक बार में, चार से दो बार में और चार से दो बार में। बीस में से मेरे भाई छः घटा दो, चौदह आ जाएगा, और यही किसका मान होगा एक्स का, यानी कितने दिन और लगेंगे, चौदह दिन और लगेंगे। सिंपल सी कहानी है, ऑप्शन नंबर बी जो होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा।
आइए चलिए अगली सवाल की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं क्या बोला गया है। कहा गया है एक आदमी स्कूटर द्वारा चौंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से निश्चित दूरी तय करता है और 16 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से साइकिल चलाकर वापस आता है। पूरी यात्रा के दौरान औसत गति क्या होगी? ये सवाल आसान है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसी के ऊपर में मैंने एक और क्वेश्चन सेट किया है, वो थोड़ा आपको मुश्किल लग सकता है। देखिए, जब भी आप यहाँ पर कहीं पर भी कोई भी गति से आप जाते हैं और फिर वहां से वापस आते हैं, डी नाम का डिस्टेंस होता है, एक्स के गति से गए और वाई के गति से आए तो हमेशा आपकी जो एवरेज स्पीड होती है वो याद रखिएगा टू एक्स वाई अपॉन कितनी होती है, एक्स प्लस वाई होती है। बस आपको यहाँ पर वही फॉर्मूला लगाना है, दो इंटू गए कितने से तो चौंसठ से, आए कितने से मेरे भाई तो सोलह से, और बट्टे में यहाँ कितना होगा चौंसठ सोलह अस्सी हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। आप यहाँ पर गुना करोगे, बोलोगे सर सोलह से पाँच बार में, चौंसठ का दो गुना एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस का दो गुना दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन का मतलब पच्चीस पॉइंट छः, ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा। तो ये तो सवाल आसान था, ये आपने कर लिया। अब हम आपको इसी के ऊपर में एक और क्वेश्चन दिखाते हैं। आपने कल्पना नहीं किया होगा कि यार ये वाला क्वेश्चन भी इसी तरीके से था, लेकिन मेरे भाई बिल्कुल इसी तरीके से था। देखिए ये वाला सवाल, ठहरे हुए पानी में एक नाव की चाल 12 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो धारा की चाल है वो 8 किलोमीटर प्रति घंटा है। नाव को एक निश्चित दूरी धारा के दिशा में ले जाया गया है और फिर शुरुआती बिंदु पर वापस लाया गया है। पूरी यात्रा के दौरान नाव की औसत चाल क्या थी? वहां पर और यहां पर सेम है फर्क। आप एक स्थान पर जा रहे हैं और फिर वहां से वापस आ रहे हैं। जाते वक्त में यहाँ पर फर्क क्या है? तो जाते वक्त में आप यहाँ पर धारा की दिशा में जा रहे हैं ऐसे मान के चलिए, और आते वक्त में आप विपरीत आ रहे हैं। तो जाते वक्त में यहाँ पर क्या होगा, रफ्तार होगी x प्लस वाई, यानी बारह जमा आठ कितना हो जाएगा तो बीस हो जाएगा, क्योंकि आप धारा की दिशा में जा रहे हैं। आते वक्त रफ्तार क्या होगी, बारह में से आठ गया तो मतलब मेरे भाई चार हो जाएगा। वहीं डी नाम का डिस्टेंस रहेगा, तो एवरेज स्पीड आपका कितना हो जाएगा, तो वहीं बोलोगे सर टू इंटू एक्स इंटू कितना हो जाएगा तो वाई, और divided by x plus y यानी हो जाएगा मेरे भाई चौबीस। दो से काटोगे बारह बार में, चार से काटोगे तीन बार में, और उत्तर कितना हो जाएगा तो बीस बटे तीन। ये हमारा फेमस आंसर है, option number B for Baahubali, बिल्कुल सही उत्तर। तो ध्यान रखिएगा ऐसे सवालों का। आ जाओ मेरे भाई नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। चार चांद लगाने वाला एक और सा सवाल है, लेकिन हम इसे बेसिक से बिल्कुल नहीं बताएंगे, ये थोड़ा सा आपको अपने दिमाग लगाना होगा। क्वेश्चन में बोला गया किसी संख्या को चार पाँच छः सात से विभाजित करने पे हर एक मामले में शेषफल दो बचता है। यदि वह संख्या तीन सौ और पाँच सौ के बीच में है तो वह संख्या क्या होगी? पहली बात, पाँच से भाग करने पर शेषफल दो बचता है। ये पाँच से भाग करने पर शेषफल दो दे रहा है? नहीं। ये पाँच से भाग करने पर शेषफल दो दे रहा है? नहीं। मात्र दो ही ऑप्शन है, ए है और बी है। उसके बाद में सात से भी भाग करने पर कितना आ रहा है रिमाइंडर? दो। ये सात का पाँच गुना पैंतीस और बारह, ये बिल्कुल भी नहीं दे रहा है। यही ऑप्शन है जो सात से भाग करने पर रिमाइंडर दो दे रहा है। ठीक है, ये ऑप्शन मैंने नहीं सेट किए हैं, आपके यूपीएसआई के पेपर में ये पूछा गया है और ऐसे ही पेपर पूछे भी जाते हैं। बेसिक बनाने का समय उतना नहीं है आपके पास में, बेसिक बहुत सिखा दिया इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में, अब बारी आपको ट्रिक सिखाने की है और वही हम प्रैक्टिस सेट में सिखा रहे हैं। तो इसीलिए सवालों में ऐसे करिएगा पेपर में जब आएगा तो, ठीक है। आइए H C F L C M हर किसी के दुखती नब है, लेकिन उसके ऊपर में भी बढ़िया क्वेश्चन सेट हो जाता है, गलती से या सही से जैसे मान लो। अब यहाँ एक क्वेश्चन ऐसे ही सेट हो गया, यूपी जेल पुलिस पुलिस का क्या बोला गया, दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक दो सौ बावन और अठारह है। यदि संख्याओं के बीच का अंतर नब्बे है तो संख्याओं का योग क्या होगा। यानी अगर हम बोले तो जो हमारा एलसीएम है, पहली बात वो बराबर किसके होता है, एचसीएफ इंटू किसके, को प्राइम नंबर के। सिर्फ जीवन भर ये बात ध्यान रखना, ठीक है, कुछ भी हो जाए ये बात आपको ध्यान में रखना है तो रखना है, आप बाकी बातों को भूल जाइए। आप यहाँ पर लघुत्तम समावर्तक देखिए, बोलेंगे गुरुजी दो सौ बावन, महत्तम समावर्तक देखिए अट्ठारह, अट्ठारह इसको कितनी बार में काट रहा है, आप यहाँ पर देखो ये दो सौ बावन जो है ये अठारह से कितनी बार में कट रहा है, तो अठारह से एक बार में अठारह और बहत्तर हो गया तो मेरे भाई चार बार में, कितनी बार में, चार बार में। अब ये चौदह को कैसे तोड़ सकते हो, चौदह यहाँ पर मतलब अठारह इंटू कितना है तो अठारह इंटू चौदह मिलकर कितना बनाएगा दो सौ बावन। बट मुझे इसको चौदह नहीं रहने देना ना, इसको दो को प्राइम नंबर में तोड़ना है, तो चौदह को ना रखकर हम यहाँ पर चौदह के जगह पर टू इंटू सेवन भी बोल सकते हैं। टू इंटू क्या बोल सकते हैं, सेवन भी बोल सकते हैं। और इसीलिए मैंने आपको जीवन भर एक बात बताया, यदि पहली संख्या पता करनी है यहाँ पर इसको पहली को प्राइम के साथ में गुना करो, यदि दूसरी पता करनी है इसको दूसरी के साथ में गुना करो, यदि डिफरेंस पता करना है याद करो तो डिफरेंस पता करना है तो को प्राइम के संख्याओं का डिफरेंस यानी पाँच और उसको गुना करो एचसीएफ से तो यहाँ पर कितना आएगा नब्बे। और इसीलिए कायदे से देखो तो डिफरेंस कितना दिया गया था नब्बे। और अगर तुम्हें मेरे भाई सम पता करना है तो सम पता करने के लिए को प्राइम का सम निकालो यानी नौ और उसको मेरे भाई अठारह से गुना करो तो बोलोगे सर यहाँ पर जो हो जाएगा वो एक सौ बासठ होगा। कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर बी। एक सवाल के माध्यम से पूरा H C F L C M का ये कंसेप्ट हमने आपको सिखा दिया, तो ये अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है।
ध्यान रखिएगा, हमेशा इसको भाग करिएगा, जो भी आएगा दो को प्राइम नंबर में तोड़ दीजिएगा। पहली संख्या के लिए एच एफ इंटू पहला को प्राइम, दूसरे के लिए एच एफ इंटू दूसरा को प्राइम, सम के लिए इनका सम का इसको गुना करो, और यहाँ पर मेरे भाई जो है डिफरेंस के लिए इनके डिफरेंस को इससे गुना करो। ध्यान रखो। आ जाओ क्वेश्चन नंबर मेरे भाई तेरह। आज एक सवाल नहीं, दो दो सवाल आपको होमवर्क मिलेंगे। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह जो है ये भी मेरी तरफ से आंसर इन कमेंट बॉक्स रहेगा, क्योंकि देखो सिंप्लीफिकेशन के जो सवाल होंगे ना, आप मानो या मत मानो मेरे भाई, ये जो आपका बोर्ड मास वाला क्वेश्चन होगा ये दुनिया का कोई भी टीचर पढ़ा ले, वो तरीके बता सकता है कि हल कैसे किया जाएगा, रफ्तार आपके खुद के बनाने से आएगी। मैं क्यों एक एक सवाल यहाँ पर लेकर आता हूँ सेट में और आपको होमवर्क दे देता हूँ, इसीलिए ना मेरे भाई यहाँ पे कि आप उसको बनाओ, आप उसको समझो, नहीं तो गति कहाँ से आएगी आपके अंदर, नहीं आ पाएगी। प्लीज़ इसको इग्नोर मत करिएगा, इसको सॉल्व करिएगा। बेशक मत दीजिएगा कमेंट बॉक्स में इसका आंसर, कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन इसको सॉल्व ज़रूर करिएगा मेरे भाई। हम नहीं चाहते हैं कि आप पेपर के दौरान जाकर पेपर में पैनिक हो, रिक्वेस्ट है हमारी, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए क्या बोला गया है। फोर्टीन में मेरे भाई यहाँ पर यह बोला गया है, समझिए, एक प्लस एक माइनस। अब तक आपने जितने भी सीरीज पढ़े हैं वो क्या पढ़े हैं, अब तक आपने जितने भी सीरीज पढ़े हैं वो आपने कैसे पढ़े हैं, आपने ऐसे पढ़ा है या तो प्लस की सीरीज हो या फिर माइनस की सीरीज हो, ठीक है। ये सीरीज कैसी है, एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस, ऐसे करके हमारी है। तो इस सीरीज का मेरे भाई सीधा सीधा जो उत्तर होता है वो यहाँ पर ये होता है। सर यहाँ ध्यान रखिएगा, सिंपल मेरे भाई formula, sir four A minus का थ्री ये रूट के अंदर में है, प्लस यहाँ पर वन डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा मेरे भाई, टू हो जाएगा। ये हमने यहाँ पर सर्ड्स इंडिसेस में पढ़ा रखा है, ठीक है। और यहाँ थोड़ा हटकर सीरीज आता है ना, बच्चे बेचारे बना नहीं पाते हैं, आपको बनाना है, आप हमारे होशियार हैं मेरे भाई, चैंपियंस हैं आप हमारे, ठीक है। आपको बनाना है और उत्तर देना है। बोलेंगे गुरुजी कोई बात नहीं, यहाँ देखिए फिलहाल इस सीरीज का आंसर हम बोलेंगे तो यहाँ पर ए के जगह पर कितना लेंगे, चार, तो बोलेंगे चार इंटू चार, चार इंटू चार सोलह, सोलह में से गया तीन, जमा हमारा एक बट्टे में कितना आ जाएगा दो, सोलह में से मेरे भाई तीन गया, रूट तेरह जमा एक बटे दो। बताना जरा कौन सा ऑप्शन है, बोलोगे सी फॉर चाचा विधायक है हमारे, करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चाचा क्या हैं, तो विधायक हैं, सी फॉर चाचा विधायक है हमारे, बिल्कुल सही उत्तर होगा। आइए चलिए अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या बोला गया, एक मेंसुरेशन का बड़ा प्यारा सवाल है यहाँ पर, ठीक है, जहां पर मेरे भाई एक ट्रायंगल के अंदर सर्कल रखने की बात है, ट्रायंगल के बाहर सर्कल रखने की बात है। पढ़िए सवाल को क्या बोला गया है। एक समबाहु त्रिभुज की एक भुजा की लंबाई इक्कीस सेंटीमीटर है, समबाहु त्रिभुज के परिवृत्त का क्षेत्रफल लगभग कितना होगा। यानी आपको पता है यहाँ पर ये आपका वो समबाहु त्रिभुज है, ठीक है, ये आपका मेरे भाई क्या है, तो वो इक्विलेटरल ट्रायंगल है आपका।
और इसका यहाँ पर साइड का मान कितना दे रखा है, 21 दे रखा है। क्वेश्चन में बोला गया what would be the approximate area of the circum circle of the equilateral triangle. यहाँ पर एक अप्रोक्सीमेट एरिया की बात बोली गई है कि इसका एरिया कितना होगा, मतलब यहाँ पर इसके बाहर जो हम सर्कल बनाएंगे तो उसका एरिया कितना होगा। तो सबसे पहली बात उसका रेडियस निकाला जाए, तो उसका जो रेडियस आता है वो कितना होता है, तो बोलोगे सर ए अपॉन रूट थ्री होता है। क्या होता है, ए अपॉन में रूट थ्री, तो ट्वेंटी वन अपॉन में कितना हो जाएगा, रूट थ्री हो जाएगा। हमें क्या पता करना है, एरिया। तो एरिया यहाँ पर हम कैसे पता करते हैं, तो एरिया के लिए हम यहाँ पर बोलते हैं पाई इंटू सर आर का स्क्वायर। तो पाई इंटू आर का स्क्वायर मतलब इक्कीस का स्क्वायर कितना, चार सौ इकतालीस, और रूट थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। क्या यहाँ पर मेरे, ठीक है, क्या यहाँ पर पाई की वैल्यू देखो, पाई की वैल्यू पूरा इन्होंने लेने को बोला है, तो हमने कहा ठीक है मेरे भाई पाई की वैल्यू हम लेंगे। पाई की वैल्यू हमारी कितनी है, तो बाईस बटे सात है, और यहाँ पर इसको गुना करो चार सौ इकतालीस बटे किसके साथ में, तीन के साथ में। तो सात से हमारा काटोगे, सात से छः बार में बयालीस और तीन बार में इक्कीस हो जाएगा मेरे भाई। और अगर हम तीन से काटें तो तीन से हम काट सकते हैं कितनी बार में, इक्कीस बार में। बाईस इंटू इक्कीस, बाईस का एक गुना बाईस का दो, और मेरे भाई जो दो पास में बाईस दूनी चौवालीस और दो हमारा कितना हो जाएगा छियालीस, चार सौ बासठ। ऑप्शन नंबर जो सी है वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर है। तो यहाँ पर जो सवाल पूछा गया था वो ऐसा था कि एक वृत्त मतलब एक जो है त्रिभुज के बाहर जो आपका उसका परिवृत्त होता है उसकी क्षेत्रफल बताएं। तो ध्यान रखना है यहाँ पर जो सरकम रेडियस होता है वो ए अपॉन रूट थ्री होता है और in radius A upon two root three होता है। तो मेरे भाई यहाँ पर आपका पूरा का पूरा टॉपिक होता है खत्म। अब प्लीज रिक्वेस्ट है वीडियो में बता दीजिएगा कितना मजा आया, ठीक है, कैसे लगे आज के सवाल आप लोगों को, ठीक है, और मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और सब्सक्राइब तो करना ही करना है मेरे भाई, रोज के रोज इसी तरीके से अपना दमखम दिखाइए, भारत के हर कोने में हर बच्चे तक इस वीडियो को शेयर करिए, ठीक है। कोई टारगेट आज मेरी तरफ से नहीं है, आपका अपना दिल जितना करेगा आप उस तरीके से लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। हमारा काम कंटेंट देना है, वो हम देते रहेंगे और हमें पता है कि हमारे बच्चे, हमारे भाई, हमारे दोस्त जो है वो सपोर्ट जताते रहेंगे। दोस्तों मिलेंगे अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही। पता नहीं ये सफ़र आधा घंटे का ही क्यों रहता है, काश थोड़ा और समय मिल जाता तो और मज़ा आता। चलिए कोई बात नहीं, इनडायरेक्ट रूप से बस हम रिकॉर्ड किए जा रहे हैं एक अच्छी सोच के साथ में, आप पढ़े जा रहे हैं एक अच्छी सोच के साथ में, मज़ा आ रहा है। मन तो बहुत कुछ करता है कि लाइव आके जुड़े आपके साथ, बट कोई बात नहीं, मिलेंगे अगली वीडियो में भाई, ठीक है। चलो वेट करना अगली वीडियो का, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, थैंक यू।